Hello everyone and welcome to Defence Wala. My name is Danish Zafar और आज आप मेरे साथ हैं एक स्ट्रैटेजी वीडियो में। गाइस, आज का जो सेशन है ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। कहते हैं कि कभी भी अगर ज़िंदगी में आपको कुछ चाहिए, कुछ पाना है, कुछ अचीव करना है, तो आपको वहाँ तक पहुँचने का रास्ता ज़रूर पता होना चाहिए। जिन लोगों को रास्ता पता नहीं होता वो अक्सर भटक जाते हैं, और अगर पहुँचते भी हैं तो इतने लेट पहुँचते हैं कि तब पहुँचना मायने भी नहीं रखता, है ना। तो क्यों ना हम वो रास्ता देख लें। तो आज हम बात करेंगे कि आपके पास अभी हार्डली बचे हैं अराउंड सिक्सटी डेज आपके C D S two 2024 exam में। तो क्या स्ट्रैटेजी आपकी रहना चाहिए इन बचे हुए साठ दिनों में, कैसे आपको पढ़ाई करनी चाहिए इन बचे हुए साठ दिनों में, कहां से क्वेश्चंस आपको लगाने चाहिए और कौन सी बुक्स आपको रेफर करनी चाहिए इन साठ दिनों में। तो अभी मैं बात करूंगा आपसे इसी चीज के बारे में। तो गाइज, अगर मैं मैं यहाँ पे आपसे बात करूंगा इंग्लिश को लेके, क्योंकि इंग्लिश CDS exam में हाईली स्कोरिंग होती है। एक सौ बीस क्वेश्चंस आपके पास मिलते हैं, जहां पे यकीन जानिए आप हंड्रेड प्लस क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर सकते हैं आसानी से। अगर बहुत डिफिकल्ट पेपर आया है आपका तब भी आप पचासी प्लस तो अटेम्प्ट कर ही सकते हैं उस केस में, जब बहुत डिफिकल्ट पेपर आया है। अगर पेपर का लेवल मॉडरेट है तो आप हंड्रेड प्लस क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर सकते हैं, और अगर पेपर का लेवल लेवल इजी है तो हंड्रेड प्लस आप आराम से जा सकते हैं। ठीक है, तो अभी हम बात करते हैं कि क्या स्ट्रैटेजी रहनी चाहिए अगले साठ दिनों में। तो पहले जरा पेपर पे ध्यान देते हैं। पेपर पे अगर आप ध्यान देंगे तो आपके एग्जाम में क्या क्या आता है। <clears throat> रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, पीक्यूआरएस जिसे आप सेंटेंस रीअरेंजमेंट भी बोल सकते हैं, cloze test, S one S two, coordinating, जो अभी हाल ही में इसी बार C D S one twenty twenty four में इंट्रोड्यूस हुए, ये वो वाले क्वेश्चंस हैं। मैंने यूट्यूब पे अभ्यास बैच में भी कराए हैं, अगर किसी को नहीं आते हैं तो वहां से देख सकता है। ठीक है, ये सारी चीजें। इसके बाद तुम्हारे पास आते हैं idioms, phrasal verbs, synonyms and antonyms, one word substitution, फॉरेन वर्ड्स इस बार पूछे गए थे, जरूरी नहीं है हर बार पूछे जाएं, पर ठीक है हम लिख लेते हैं। Foreign words, fill in the blanks, F I B जिसे आप कह सकते हैं, ठीक है। और इसके बाद spotting errors, narration, voice, parts of speech, है ना, एंड अदर ग्रामर। तो अगर आप देखेंगे तो मैंने बहुत वाइजली आपका पूरा सिलेबस तीन पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है। हो सकता है एक आध कोई चैप्टर मेरे से छूट गया हो, ठीक है, जो आप ऐड कर सकते हैं। तो ये तीन भाग में मैंने डिवाइड किया है। अगर आप गौर से देखेंगे तो मेरे बच्चे ये वाला पोर्शन है आपका रीडिंग पोर्शन, बहुत क्वेश्चंस यहां से आते हैं। ये वाला पोर्शन है आपका वोकैबुलरी पोर्शन, ऑब्वियसली सबसे बड़े पोर्शन में से एक पोर्शन वोकैबुलरी पोर्शन है और ग्रामर को आप कभी भूल ही नहीं सकते। तो ये वाला है आपका ग्रामर पोर्शन। तो आपको बेसिकली इन तीनों एस्पेक्ट पे वर्क करना पड़ेगा। जैसे किसी को क्रिकेटर बनना है और बढ़िया क्रिकेट खेलना है इंडियन क्रिकेट टीम के लिए, तो उसे बॉलिंग, बैटिंग और कहीं ना कहीं फील्डिंग, मतलब अपनी फिटनेस, तीनों पे काम करना पड़ेगा ना। तो इन तीनों पे काम करना पड़ेगा, नहीं तो फिर आपकी एक चीज इतनी बढ़िया हो कि आपको बॉलिंग की जरूरत ही नहीं है, बॉलिंग ही इतनी बढ़िया है कि बैटिंग की जरूरत नहीं है। तो अल्टीमेटली तभी भी आप ऐसे कर सकते हैं। तो ये तीनों वैसे ही पोर्शन है, आपको इन तीनों पे वर्क करना पड़ेगा अगर आप चाहते हैं cds 2 2024 में सफल होना, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको बनाना है एक ऐसा शेड्यूल अपना जिसमें आप हर दिन ये क्वेश्चंस लगाएं। अब दो तरह के बच्चे हैं, ठीक है। स्टूडेंट वन, इसका है बैकलॉग, ठीक है, बैकलॉग है इसका और इसने काफी कुछ मिस कर रखा है, लेक्चर्स पीछे चल रहे हैं, शादी अटेंड कर ली थी, प्यार हो गया था, धोखा मिल गया था, कुछ भी हो गया था, तो किसी भी कारणवश इसका बैकलॉग है, ये अपने कोर्स से पीछे चल रहा है। एक स्टूडेंट ये है, एक है स्टूडेंट टू, ये ऑन टाइम चल रहा है अपने कोर्स के साथ, ठीक है। और एक तीसरा बच्चा है स्टूडेंट थ्री, ये वो बच्चा है अब तक पढ़ना शुरू ही नहीं किया है, नॉट येट स्टार्टेड, बस हल्का हल्का पता है cds का एग्जाम क्या होता है, कब होता है, एक आध बार पेपर वेपर देखा है, एक आध अटेम्प्ट दिया है, ऐसी बिना पढ़ाई करे, तो ये तीसरा बच्चा है। तो भाई तीनों के लिए अलग स्ट्रैटेजी होगी। जो सबसे पहला बच्चा है स्टूडेंट वन, मैं उससे कहूंगा अभी तुम्हारे पास दो महीने हैं, ठीक है, तो एक महीने में तुम डिटेल में वन मंथ हर हाल में डिटेल्ड में बैकलॉग क्लियर करो, ठीक है, डिटेल में बैकलॉग क्लियर करो एक महीने के अंदर अंदर हर हाल में, और बचे हुए एक महीने में मॉक टेस्ट और एनालिसिस, मॉक टेस्ट और एनालिसिस, मॉक टेस्ट और एनालिसिस। मॉक टेस्ट में ये तुम्हारी सारी चीजें कवर हो जाएंगी। एनालिसिस कैसे करेंगे मॉक टेस्ट का ये मैं आगे बताऊंगा तीनों ही स्टूडेंट के लिए। तो स्टूडेंट जो टाइप वन है, जिनके पास बहुत सारा बैकलॉग है, भाई बैकलॉग क्लियर कर लो हर हाल में, और एक महीने के अंदर अंदर अपनी सारी क्लैरिटी ले आओ थॉट्स पे। उसके बाद बचे हुए महीने में बढ़िया से वर्क करो, चीजें तुम्हारे लिए बढ़िया हो जाएंगी। अब हम आते हैं स्टूडेंट टू के पास, जो कहता है कि सर देखो बैकलॉग नहीं है, मैं बिल्कुल ऑन टाइम चल रहा हूं। तो मैं आपसे कहूंगा आप बिल्कुल सही चलते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए। कहां से आपको मिल रहे होंगे? हमारी तरफ से वीकली टेस्ट, हमारी तरफ से मंथली टेस्ट, बस ये आप देते रहिए, और साथ में आपके पास डीपीपीज होंगी, ये आप देते रहिए। जब आपका ये सारा हो जाए तो आप अभ्यास बैच से प्रैक्टिस कर सकते हैं। आने वाले टाइम में विक्रांत भी बैच आने वाला है, वहां से भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो ये बच्चे के लिए मुझे टेंशन नहीं है, अगर ये प्रैक्टिस कर रहा है, वीकली टेस्ट मंथली टेस्ट दिल से लगा रहा है, तो कामयाबी चूम लेगी, इसके कदम कोई रोकने वाला होगा नहीं। ठीक है, तो ये सबसे सेफ जोन में है। अब ये तीसरा बच्चा है, सर हम क्या करें, हमने पढ़ा ही नहीं है, हमको आता ही नहीं है, हमने देखा ही नहीं है, अब क्या करूं सर मैं, पिछला जो पढ़ा है उसमें मुझे भरोसा नहीं है, जो पढ़ा है उसे भी रिवाइज करना पड़ेगा। अब सिर्फ दो महीने हैं मेरे पास, तो सुन ले बच्चा, तू सबसे ज्यादा खतरे में है, तेरे लिए मैं लाया हूं एक जबरदस्त स्ट्रैटेजी। तो तुम्हें क्या करना है, तुम्हारे पास है तीन दिन, मंडे, ट्यूसडे, वेंसडे, चलो छह के छह लिख लेते हैं, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. तो आपको क्या करना है, आपको अपने सिलेबस को इस तरीके से रखना है कि पहले दिन मंडे में आप करेंगे रीडिंग। मैं बताऊंगा अभी रीडिंग में क्या करना है। Reading plus grammar plus ten minutes vocabulary. हाँ जी, अब ये दस मिनट की वोकैबुलरी, इसका क्या मतलब है? पहले रीडिंग समझते हैं। रीडिंग का मतलब है आप कोई भी एक पोर्शन यहां से उठा लेंगे, reading comprehension, PQRS, cloze test, कुछ भी आपने उठा लिया। आप इसे कॉम्बिनेशन में भी कर सकते हैं। जैसे आपने सोचा कि आज मैं क्या करता हूं, दो आरसी उठा ली आपने, टेन पीक्यूआरएस उठा लिए, ठीक है, दो आरसी उठा ली, टेन पी क्यू आर एस उठा लिए। इनको आपने एनालिसिस किया है, पहले सॉल्व किया और फिर एनालिसिस किया। एनालिसिस का मतलब है ये देखा कि आपका कौन सा क्वेश्चन गलत हुआ है और कौन सा क्वेश्चन सही हुआ है। जिस तरह के क्वेश्चंस आपके गलत हो रहे हैं उनको रेगुलर प्रैक्टिस किया। ठीक है, तो दो आरसी दस पी क्यू आर एस आपने एनालिसिस के साथ उठा लिए। ग्रामर में आप क्या करेंगे, ये पूरा ग्रामर का पोर्शन है, इसमें से कोई भी दो पोर्शन उठा लेंगे और उस पर आप लगाएंगे कितने क्वेश्चंस, थर्टी क्वेश्चंस अराउंड। ठीक है, तो थर्टी क्वेश्चंस ऐसे भी कर सकते हैं कि आपने दस स्पॉटिंग एरर ले लिए, दस नरेशन, दस वॉइस ले लिए, या दस पार्ट ऑफ स्पीच ले लिए और दस प्रैपोजिशन ले लिए, दस कंजंक्शन ले लिए, ऐसे भी कर सकते हैं। तो आपको थर्टी ग्रामेटिकल एरर्स ये आपको लगाने हैं और प्लस टेन मिनट्स वोकैबुलरी में आप क्या करेंगे, ये जो वोकैब वाला पोर्शन है, जैसे आपने पांच ईडियम याद कर लिए, पांच फ्रेजल वर्ब याद कर लिए, पांच सिनोनिम और पांच वन वर्ड याद कर लिए, या फिर आपने कहा आज दस मिनट में फॉरेन वर्ड्स को ही देता हूं और दस मिनट में आपने दस फॉरेन वर्ड्स याद कर लिए। कहां से? अपने वोकैब रजिस्टर से। अगर आपने अभी तक अपना वोकैब रजिस्टर नहीं बनाया है तो आप इस लीग में ही नहीं है। ठीक है, भूल जाइए बिना वोकैब रजिस्टर के CDS exam Crack करना। तो क्योंकि गेम ही वोकैबुलरी का है और आपने उसकी शुरुआत ही नहीं करी है तो आप बहुत पीछे हो चुके हैं, तो उसको आप भूल जाइए, है ना। तो इसलिए आपको ये करना है। ये सबको करने में मुश्किल से आपको ज्यादा से ज्यादा अगर लगा तो वन आवर लगेगा, इससे ज्यादा टाइम मैं आपका नहीं मांग रहा हूं। ये मैं उस बच्चे की बात कर रहा हूं जिसने अंग्रेजी बिल्कुल पढ़ी नहीं है। मुझे पता है तुम्हें मैथ्स भी तैयार करनी होगी और अगर ओटीए से हो तो सिर्फ जीएस ही तैयार करनी होगी, तो ओटी, ओटीए के लिए जा रहे हो या फिर आईएमए के लिए जा रहे हो, किसी भी तरीके से जा रहे हो, तो अल्टीमेटली तुम्हें इंग्लिश तो देना ही पड़ेगी। मैथ के लिए तुम्हें कितना टाइम देना है, that you know better, that your math mentor may know better. अभी मैं आपको क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं कि अंग्रेजी आप एक घंटे में तैयार कर सकते हैं। फिर आ जाता है आपका डे टू। डे टू में अभी आपको क्या करना है, फिर से आपको सेम चीज करनी है। ठीक है, अभी यहाँ पे फिर से जो रीडिंग पोर्शन का बचा हुआ पोर्शन है, जैसे आपका है क्लोज टेस्ट बच गया मान लीजिए यहाँ पे, या फिर और क्या बच गया, एस वन एस टू वाले क्वेश्चंस बच गए। ठीक है, S one S two questions बच गए। ठीक है, तो आपने चार क्लोज टेस्ट लगा लिए और दस क्वेश्चन ये वाले लगा लिए, काफी काम हो गया आपका। इसके बाद फिर से आप थर्टी क्वेश्चंस लगाएंगे बेस्ड ऑन ग्रामर, ठीक है, और दस मिनट वोकैबुलरी को देंगे तो फिर से आपका वन आवर हो जाएगा, उसी तरीके से जिस तरीके से मैंने बताया। ठीक है, दो दिन हो गए आपके। तीसरा दिन वेंसडे को आप करेंगे क्या, एनालिसिस।
and practice of weaker sections. इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ कि भाई मंडे को तुमने दो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन करे थे और दो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में कुल, कुल टोटल मिला के 20 क्वेश्चन थे। तो ये जो 20 क्वेश्चन थे इसमें से तुम्हारे 12 गलत हो गए थे, सिर्फ 8 ही सही हुए। या मान लो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन तुम्हारे सारे सही हो गए लेकिन पीक्यूआरएस क्वेश्चन तुम्हारे आधे गलत हो गए, या रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन तुम्हारे सही हो गए, पीक्यूआरएस भी सही हो गए, ग्रामर तुमसे बनी नहीं रही है। या फिर होता क्या है कि वोकैबुलरी तुम हिला नहीं पा रहे हो, तो वेंसडे को तुम्हें अपने वीकर सेक्शन पे एक घंटा देना है, चाहे ये रीडिंग हो। अगर ये तुम्हारा रीडिंग है वीकर सेक्शन तो तुम्हें रीडिंग को एक घंटा देना है, मतलब खूब दबा के पी क्यू आर एस लगाओ around 20 P Q R S analysis के साथ, ठीक है। अगर तुम्हारा वीकर पोर्शन क्या है, अभी कहीं नॉवेल नहीं पढ़ना, अभी कोई मैगजीन नहीं पढ़नी, अब ये टाइम गया, मैं भी बोलता हूं पढ़ने के लिए, पर अभी वो दौर गया, अभी वो टाइम नहीं है आपके पास। अभी क्या करना है, आपको रीडिंग करनी है, चाहे वो पी क्यू आर एस हो, चाहे वो क्लोज टेस्ट हो, चाहे वो आर सी हो। अगर आपका ये वाला पोर्शन ठीक है पर आपका ग्रामर वाला पोर्शन गलत है, तो आपको टारगेट करना है कि आज मैं लगाऊंगा 100 क्वेश्चंस ग्रामर के, ठीक है। कैसे? विद एनालिसिस। आज ग्रामर तैयार करके जाऊंगा, ठीक है। और अगर आपका वोकैबुलरी पोर्शन कमजोर है तो आप वोकैबुलरी के क्विज करेंगे, है ना, या फिर आप कर लेंगे वोकैब क्विज। वोकैब रजिस्टर में और वर्ड लिखेंगे और वर्ड्स को याद रखने की कोशिश करेंगे और मेहनत करेंगे वोकैबुलरी पे। तो दो दिन आप बढ़िया से काम करेंगे, तीसरे दिन यहां पे जो गलतियां आपने करी हैं उसको यहां सुधार लेंगे। I repeat, Monday और ट्यूसडे को बढ़िया से प्रैक्टिस करेंगे और जो क्वेश्चंस गलत होंगे उनके कॉन्सेप्ट्स, उनकी प्रैक्टिस आप वेंसडे करेंगे। ठीक है, मंडे ट्यूसडे आपने काम किया, उसकी प्रैक्टिस और उसमें जो गलतियां हुई हैं उसको बेटरमेंट के लिए आप वेंसडे में काम कर लेंगे। थर्सडे, थर्सडे में आप क्या करेंगे, रिपीट कर देंगे मंडे को। फ्राइडे में क्या करेंगे, रिपीट कर देंगे ट्यूसडे को। और सैटरडे में क्या करेंगे, रिपीट कर देंगे वेंसडे को। तो अगर आप ऐसे करेंगे तो आपके पास दो दिन है ग्रेट एनालिसिस के, ये जो आप कर रहे हैं, जो आपकी गलतियां आ रही हैं उनको ठीक करने के। और अगर एक हफ्ते में आपने दो बार इन चीजों को ठीक किया तो जानते हैं एक महीने में आठ बार आप ठीक करेंगे और डेफिनेटली आप इंप्रूव करते जाएंगे, करते जाएंगे। आपको पता नहीं चलेगा कब आपका स्कोर अंग्रेजी में आप कब सत्तर क्वेश्चन सही करने लगे, कब अस्सी करने लगे और कब आपका स्कोर अस्सी प्लस नाइन्टी प्लस जाने लगेगा। अगर आप इसे रिलीजियसली करते हैं, विद इन वन मंथ आपको ट्रीमेंडस रिजल्ट्स मिलने वाले हैं। संडे को ये अनिवार्य है हर बच्चे के लिए, student type one, type two, type three आप देंगे मॉक टेस्ट।
और इसका करेंगे एनालिसिस। आपको ये समझना है किस पोर्शन के क्वेश्चंस मेरे गलत हो रहे हैं। आपने देखा कि भाई मैंने मॉक टेस्ट दिया और मॉक टेस्ट देके 120 क्वेश्चन थे मॉक टेस्ट में, मैं सिर्फ 70 सही कर पाया और 90 अटेम्प्ट कर पाया। अभी जो 20 गलत हुए ना, 20 रॉन्ग जो हुए हैं, 20 रॉन्ग जो हुए, तुमने देखा यार इसमें सबसे ज्यादा क्वेश्चन वोकैबुलरी के हैं, तो वोकैबुलरी पे वर्क करना है। ये सारी वोकैब जो एक बार गलत हुई है दोबारा गलत नहीं होनी चाहिए, वो सारे वर्ड्स याद करने हैं, उसे अपने वोकैब रजिस्टर में नोट डाउन करना है, ठीक है। ऐसे ही अगर आपने 120 क्वेश्चंस का टेस्ट दिया, आपके 70 क्वेश्चन ठीक हुए, ठीक है, 20 आपने अटेम्प्ट नहीं करे, तो देखना है कौन से अटेम्प्ट नहीं करे ना, अटेम्प्ट नहीं कर पाए तो स्पीड में कमी रह गई या कहाँ कमी रह गई। अगर दूसरी बात, ये मॉक टेस्ट देना इसलिए भी अनिवार्य है कि आपको ये जरूर पता लगना चाहिए कि क्या आप एग्जाम के लिए तैयार हैं। जब आप मॉक टेस्ट देने बैठते हैं तो 20, 30, 40 क्वेश्चंस के बाद आपका ब्रेन हैंग होने लगता है ना, आपको ब्रेक की जरूरत पड़ जाती है, आपको चाय कॉफी या फोन देखने की जरूरत पड़ जाती है, और ये सबसे बड़ी हार होती है आपकी। अगर आपका स्टेमिना बिल्ड नहीं है तो आप एग्जाम दे ही नहीं सकते 120 क्वेश्चन का। ये प्रॉब्लम एनडीए वालों के साथ नहीं आती है, वहां 50 क्वेश्चन है अंग्रेजी के, 50 क्वेश्चन तक तो आप एनर्जेटिक रहते हैं, उसके बाद तो आपका स्टेमिना डाउन होना शुरू होता है। इसलिए आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है मेरे बच्चे कि 120 क्वेश्चन आप कम से कम हफ्ते में एक बार मॉक टेस्ट जरूर दीजिएगा। अगर आप आज से ही शुरू करेंगे तो आपके पास एटलीस्ट 8 मॉक टेस्ट तो होंगे ही, क्योंकि 8 हफ्ते हैं, 8 मॉक टेस्ट, ठीक है। तो मैंने आपको क्या क्या बताया, मैंने आपको बताया कि आप बढ़िया तरीके से अपने पूरे सिलेबस को 3 पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, रीडिंग, वोकैबुलरी और ग्रामर। अगर आपका बैकलॉग है अभी तो सबसे पहले बैकलॉग कंप्लीट करिए एक महीने के अंदर अंदर, और फिर दबा के मॉक टेस्ट दीजिए, दबा के उनकी प्रैक्टिस कीजिए, आपका काम हो जाएगा। स्टूडेंट 1, अगर बैकलॉग नहीं है, सब कुछ बढ़िया चल रहा है, तो मेरी तरफ से आपको एक फ्लाइंग किस। और याद रखिए प्रैक्टिस करते रहिए, वीकली टेस्ट मंथली टेस्ट लगाते रहिए, कामयाबी आपके कदम चूम लेगी। आप सबसे स्ट्रांग कैंडिडेट हैं, आप बिल्कुल सही जा रहे हैं, ठीक है। तीसरा स्टूडेंट, सर क्या करूं, सर 2 महीने रह गए, कुछ आता नहीं है, कुछ शुरू ही नहीं किया, तो कर दे भाई, आज से शुरू कर दे। ये शेड्यूल तेरे प्यार में बनाया है, मंडे ट्यूसडे वेंसडे बढ़िया करके खूब अच्छे से मंडे ट्यूसडे क्वेश्चंस लगा, देख क्या गलतियां कर रहा है, उसके बाद उन गलतियों को वेंसडे में ठीक कर ले, उनको बेटर कर ले, उनको दम लगा ले, है ना। और थर्सडे फ्राइडे सैटरडे को सेम चीज रिपीट करनी है, संडे को लगाना है मॉक टेस्ट। जहां प्रॉब्लम आए, दिक्कत आए, अपने मेंटोर से पूछ लेना है, चैट चैट जीपीटी भी आपकी हेल्प कर सकता है। इसके अलावा गूगल से भी आप आंसर्स अपने देख सकते हैं। कहीं समझ में नहीं आए तो टाइगर जिंदा है, ये बात भी आप जान लीजिए। तो ये थी भाई cds की हमारी स्ट्रैटेजी। अब सवाल ये है सर इतने क्वेश्चंस लगाऊंगा कहां से, कहां से लाऊं इतने क्वेश्चंस? तो भाई साल में 2 बार होता है cds exam, है ना।
क्वेश्चन कितने होते हैं? 120, तो दो बार हुआ 240 क्वेश्चन। 10 साल के पेपर निकाले 2400 क्वेश्चन। प्रीवियस ईयर डाउनलोड कर लो, साथ ही साथ एनडीए का भी देख लो। एनडीए का पेपर भी साल में दो बार होता है, 50 क्वेश्चन अंग्रेजी के कितने हो गए? 100 इंटू टेन, एक हजार क्वेश्चन ये हो गए हर तरह के। इसके अलावा आज से कुछ साल पहले एसएससी मेंस का एक एग्जाम होता था जहां पे बड़े अच्छे क्वेश्चंस आते थे जो cds के लेवल को आज भी मैच करेंगे, ठीक है। तो उसको आप ले लेंगे प्रीवियस ईयर के मेंस के, जो पुराना वाला एग्जाम होता था जिसमें 200 क्वेश्चन आते थे एक एग्जाम में, वो 5 भी ले लेंगे आप तो 1000 बढ़िया क्वेश्चंस आपको मिल जाएंगे। तो यहां से आप कर सकते हैं। इसके अलावा अगर किसी को इतनी माथा पच्ची नहीं करनी है कि सर हम कहाँ से करेंगे, क्या करें, कितने टेस्ट, इतनी प्रैक्टिस कहाँ से करें, तो हम आपके लिए बहुत ज़बरदस्त चीज़ लेके आए हैं। आप चाहें तो यहाँ से भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। Defence One Pass है ये, जिसमें 25 टेस्ट सीरीज मिलेंगी। मैं आपसे कह रहा था 8-10 टेस्ट लगाने हैं, 25 तो टेस्ट सीरीज है इसमें, है ना। 15 एग्जाम आपके कवर कर देगा ये, 1200 मॉक टेस्ट है, 60,000 क्वेश्चन है। तो यहाँ पे कोई फिर टेंशन नहीं है अगर आपके पास ये है तो। 40 फ्री मॉक है, अनलिमिटेड री अटेम्प्ट्स हैं, मतलब एक मॉक को आप बार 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 दे सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा भी बहुत सारी चीजें हैं, जैसे कि एग्जाम का जो आपको इंटरफेस है बिल्कुल वैसे ही फील कराएगा ये, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि एक, एक मॉक टेस्ट को आप मल्टीपल बार दे सकते हैं, देख सकते हैं और अपना स्कोर टैली कर सकते हैं। परफॉर्मेंस का अपना एनालिसिस कर सकते हैं कि भैया कहाँ गलती हो रही है, क्या बेटर करना है, ठीक है। और ये ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज है जिसमें आप अपनी रैंक भी देख सकते हैं कि कहाँ आपसे गलतियां हो रही हैं। तो ये तो मैंने आपको दिखाया कि इसमें कंटेंट कितना है, हजारों क्वेश्चंस हैं, हजारों क्वेश्चंस, ठीक है। और इसकी वैलिडिटी है 12 मंथ, तुम्हारा एग्जाम है कुछ दिन के बाद, तो एग्जाम्स तक तो ये तुम्हारे पास रह गई। वैसे इसका प्राइस नौ सौ निन्यानवे रुपये था, लेकिन अभी 60% डिस्काउंट के साथ ये तुम्हें लगभग तीन सौ निन्यानवे रुपये में मिल रहा है। तो अगर किसी को चाहिए कि भाई टेंशन फ्री सर मुझे रह के है, रहना है, क्वेश्चंस मेरे पास आ जाएं और मैं सिर्फ प्रैक्टिस करूं बढ़िया से, तो ये आप ले सकते हैं, यहाँ से भी कर सकते हैं। और किसी को ये पैसे खर्च नहीं करने हैं तो उसका भी मैंने तरीका बता दिया है, थोड़ी सी मेहनत लगेगी। ये सब डाउनलोड कर लीजिए, आपके पास चार पाँच हज़ार क्वेश्चंस हो जाएंगे। चार पाँच हज़ार क्वेश्चंस अगर आप 2 महीने में लगा लेते हैं तो सिलेक्शन हो जाएगा आपका, ठीक है बच्चा। तो ये थी हमारी स्ट्रैटेजी वीडियो, ठीक है। दूसरी बात, दिल छोटा नहीं करिएगा कभी भी। ये मत सोचिएगा कि अगर मेरा नहीं हुआ तो मैं क्या करूँगा, कैसे होगा, हो भी पाएगा या नहीं हो पाएगा, टाइम कम रह गए, इन सब बातों से कुछ नहीं होता। हम जब ये सारी बातें कर रहे होते हैं ना, कहीं ना कहीं अपना टाइम वेस्ट कर रहे होते हैं। इतनी देर में हम 4 वर्ड वोकैब के तैयार कर सकते हैं, 5 वर्ड वोकैब के तैयार कर सकते हैं, और यकीन जानो इन 5 में से एक फंस जाता है। तो पॉइंट क्या है कि आपको रोते रहने से, बार बार अपने आप को टेंशन देने से कि ये खराब हो गया, ये सही हो गया, उससे बेहतर यह है कि आप मेहनत करिए, है ना, दम लगाइए, अपने आप पे विश्वास करिए।
प्रैक्टिस करिए, कामयाबी चूम लेगी आपके। क्या कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, ठीक है। तो ये थी स्ट्रैटेजी वीडियो। मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको स्ट्रैटेजी वीडियो कैसी लगी। अगर आपके कुछ डाउट्स हैं और कंफ्यूजन्स हैं तो कमेंट बॉक्स में मैं उनका इंतजार करूंगा, मुझे बता दीजिएगा, I will reply you all, ठीक है। और ज़रूर बताइएगा ये वीडियो कैसी लगी। अपना ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए, सीखते रहिए, जिंदगी में उतारते रहिए। लव यू ऑल। जय हिंद, जय भारत।